चलो दोस्त, जय हिंद, welcome back to my channel kkg classes। आज का लेक्चर काफी खास है, आपको पता ही होगा थंबनेल देखकर कि आपको 100 vvi लघुत्तरीय प्रश्न उत्तर का जो सीरीज है वही चल रहा है। क्योंकि देखो आपको पूरे केमिस्ट्री में जब पूरे केमिस्ट्री 15 से 16 चैप्टर पढ़ने के बाद आपके एग्जाम में मात्र कितने 20 लघुत्तरीय प्रश्न उत्तर एग्जाम में पूछे जाएंगे, जिसमें से मात्र 10 क्वेश्चन का जवाब देना है। तो 20 तो पूछे जाएंगे, चलो ठीक है, लेकिन जवाब तो आपको 10 ही देना है। चैप्टर पढ़ा है 15, जवाब देना है 10, यानी कि एक चैप्टर पे एक क्वेश्चन भी नहीं आ रहा है मान लो तो, ठीक है। यानी कि अगर 15 चैप्टर में से 10 चैप्टर भी पढ़ लेते हो तो आपका काम रुकने वाला तो नहीं है। लेकिन हम आपको 15 चैप्टर से, पूरे 15 चैप्टर से आपको हर चैप्टर से 5, 7, 8, 9, 10, मतलब चैप्टर पर डिपेंड करता है, पूरे चैप्टर सेलेक्ट करके आपको 100 लघुत्तरीय प्रश्न उत्तर लेके आए हैं, जिससे आराम से आप 10 में 10 कर पाओगे एकदम इजी तरीका से। और ये सब पीडीएफ कैसे मिलेगा, नंबर आपको नीचे दिख रहा है, कांटेक्ट कर लेना, जहां पे आपको 100 शॉर्ट क्वेश्चन आंसर, 20 लॉन्ग क्वेश्चन और आंसर भी मिलेगा, 500 400 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर। यह इतना क्वेश्चन आपको एक सब्जेक्ट का प्रोवाइड कराए जाएंगे, जिसमें 100 क्वेश्चन आपको जिससे 10 क्वेश्चन इजी से कर पाओगे, 20 दीर्घोत्तरीय प्रश्न जिसको लॉन्ग क्वेश्चन कहते हैं, आराम से इससे 3 में 3 क्वेश्चन कर पाओगे, 400 ऑब्जेक्टिव में से आराम से आप 35 में से कम से कम 30 प्लस कर पाओगे। देखो आप 35 में बोल रहे 30 क्यों, क्योंकि 70 पूछे जाएंगे, 70 में से आपको लगभग इसमें 400 ऑब्जेक्टिव में से 40-45 ऑब्जेक्टिव आ जाता है, लेकिन आने के लिए तो आ जाता है, लेकिन बच्चे को याद नहीं रहता है, इसलिए 30 प्लस इजी से कर पाओगे। यानी कि पूरे एक प्रोक्स पढ़ोगे तो 85% प्लस कोई नहीं छीनेगा इतना क्वेश्चन पढ़ने के बाद। ये सब क्वेश्चन एक सब्जेक्ट, केवल केमिस्ट्री नहीं, ऑल सब्जेक्ट मिलेगा। नंबर दिख रहा है, कंटेक्ट जरूर कीजिएगा, आपके लिए फायदा ही फायदा है। मेरे दोस्त याद रखना, ये केमिस्ट्री का जो 100 लघुत्तरीय प्रश्न उसका लेक्चर नंबर 10 है, याद रखिएगा। चलो लेक्चर को शुरू करते हैं, ठीक है। और अब जिसको बोरिंग लगा होगा प्लीज मेरे दोस्त उसके लिए माफी चाहता हूं मैं, ठीक है ना। आप लोग नहीं चाहते हो कि मैं कुछ बोलूं बीच में, डायरेक्ट पढ़ाऊं, कोई दिक्कत है मेरे दोस्त, डायरेक्ट पढ़ाने आ गए हैं। 91 नंबर क्वेश्चन है, क्योंकि 90 क्वेश्चन ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूँ, यूट्यूब के प्लेलिस्ट में बना हुआ है, जाकर जाकर देख सकते हैं। क्वेश्चन है डाई एथिल ईथर सोडियम से अधिक अभिक्रिया नहीं करता है क्यों? क्वेश्चन आपसे पूछा गया सिंपल बेस में, बहुत इजी क्वेश्चन है कि डाई इथिल ईथर, जो डाई इथिल ईथर होता है वो सोडियम से अभिक्रिया नहीं करता है, क्यों नहीं करता है भैया जी बताइए? जो डाई इथिल ईथर है वो हमारा सोडियम जो होता है उससे अभिक्रिया क्यों नहीं करता? तो समझिए यहाँ पे डाई इथिल ईथर ना तो कोई आयनिक क्रियाशील मूलक होता है और नहीं अम्लीय, यहाँ पे अम्लीय प्रोटॉन होता है। समझना फिर से, जो डाइइथिल ईथर होता है ना तो कोई क्रियाशील मूलक है, क्योंकि क्रियाशील मूलक में अल्कोहल है, एमीन है, कार्बोक्सिलिक अम्ल है, या उसके बाद आपका कीटोन है, उसके बाद आपका एल्डिहाइड है, ये सब आपका क्या होता है, क्रियाशील मूलक होता है। तो आपको डाइइथिल ईथर क्रियाशील मूलक तो है नहीं, तो वही कहा गया डाइइथिल ईथर ना तो कोई यहाँ पे आयनिक क्रियाशील मूलक है और ना कोई प्रोटॉन है और ना कोई यहाँ पे अम्लीय यहाँ पे प्रोटॉन है। सोडियम आयन स्थिर विद्युत अभिक्रिया द्वारा अन्य आयनीकृत भागों पर क्रियता को दिखाता है। फिर से समझना मेरे दोस्त, डाइइथिल ईथर क्या है, ना तो कोई अम्लीय क्रियाशील मूलक है और ना कोई अम्लीय यहाँ पे प्रोटॉन है। और सोडियम आयन जो होता है ना, सोडियम आयन स्थिर विद्युत अभिक्रियाओं के द्वारा अन्य आयनकृत, अन्य आयन मतलब ये इसके अभिक्रिया के द्वारा अन्य आयनकृत भागों पर सक्रियता दिखाता है, जबकि डाइइथिल ईथर एक तटस्थ, डाइइथिल क्या है, तटस्थ और यहाँ पे निष्क्रिय यौगिक है जो सोडियम अभिक्रिया नहीं देता है। जो डाइइथिल ईथर है एक प्रकार का निष्क्रिय अभिक्रिया है या निष्क्रिय तत्व है, इस प्रकार से कह सकते हैं। यह तटस्थ और निष्क्रिय यौगिक है जो सोडियम से अभिक्रिया नहीं करता है। तो मेरे दोस्त डिफिनेशन में कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत ईजी है। कारण संबंधित प्रश्न जो आपके एग्जाम में खूब पूछेंगे। अगले क्वेश्चन देखना, अगले क्वेश्चन आपसे पूछता है, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन है, काफी महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन कहता है कि लिथियम बीसीसी रावा बनाती है। जो लिथियम होता है बीसीसी रावा बनाती है। लिथियम की परमाणु त्रिज्या की गणना करें, लिथियम की जो परमाणु त्रिज्या उसकी गणना करें। यदि लिथियम की इकाई सेल क्या किनारा 351 पिकोमीटर है। यानी भीतर समझने के प्रयास करना, यानी कि आपको जो उसकी किनारा दे रखा है, लिथियम की किनारा यानी कि ए का वैल्यू दे रखा है 351 पिकोमीटर। बीसीसी के लिए आपको त्रिज्या जो होता है, बीसीसी की त्रिज्या आपको ज्ञात करके बता भी चुके होंगे। बीसीसी इकाई सेल का त्रिज्या, body centre cubic unit cell, body centre cubic unit cell की त्रिज्या कैसे ज्ञात होता है तो मैं आपको कितना बार बता चुका हूं। यह आपका बॉडी सेल हुआ बीसीसी। बीसीसी जो होता है आपने देखा होगा, बीसीसी क्या होता है, body centre cubic unit cell. BCC मतलब आठों कोना पर अवयवी कण उपस्थित होता है, आठों कोना पर। साथ में कहां पे होता है, एक बॉडी के अंदर बीच में होता है, एक बीच में उपस्थित होता है, ठीक है। बीच में जब उपस्थित होगा तो इसको जब बनाओगे ना, अजीब टाइप से बनेगा, ना तो ऐसे बन पाएगा ना तो ऐसे बन पाएगा, तो एक बीचा बीची बन पाता है, एक कोना से दूसरे कोना तक, ठीक है। इसलिए इसका त्रिज्या कितना आता है, √3 बटे √3 मतलब आता है √3/4 ए।
इतना आता है, ठीक है। जब इतना वैल्यू आता है आर बराबर, ये आपको पहले ही चैप्टर में पढ़ा दिया जाता है, तो आपको याद रखना पड़ेगा ना, तो फिर इसको पूरा थ्योरी बनाना पड़ेगा लगभग 2 पन्ने का, ठीक है। तो याद रखना आर बराबर बीसीसी के लिए आर बराबर √3 a upon 4 होता है, ठीक है ना, तो याद रखिएगा। और आपको पता है बीसीसी के लिए आर बराबर इतना है, और आपको ये चीज पहले ही आपको पता होगा, और ए बराबर इतना दे रखा है, ए बराबर आपको 3 गुने 10 पर, सॉरी 3 गुने बोल रहे हैं 351 पिकोमीटर है। तो आराम से बीसीसी के अलावा के लिए ज्ञात कर सकते हैं। तो आपको इतना गुने ए कर दीजिए, ठीक है ना। ए का वैल्यू कहाँ पे आपको यही ना है, ए का वैल्यू डाल दीजिए, तो देखो आर बराबर हो जाएगा √3 गुने ए, ए है ना, ए का वैल्यू आपको दे रखा है 351 पिकोमीटर बटा 4, ये इसी डाला गया है, बटा 4 छूट गया यहाँ पे पिकोमीटर, ठीक है ना, पिकोमीटर में ज्ञात होगा। तब जब इसको सॉल्व करोगे तो लगभग आपको 151 पॉइंट समथिंग आएगा, 98 आएगा, या 152 भी लिख सकते हैं, ठीक है ना, पिकोमीटर इतना आएगा। ज्ञात करना बहुत ईजी है मेरे दोस्त, आपको मैं फिर से बता दूं, आपको इसमें लिथियम का किनारा दे रखा है ए बराबर, ए बराबर दे रखा है कितना 351, और आपको आर बराबर बीसीसी जो होता है, बीसीसी का त्रिज्या जो होता है, त्रिज्या जो होता है वो आपका होता है √3 a बटा 4। इसको ज्ञात करना पड़ता है, बस ए का वैल्यू इसमें डालो, सॉल्व करो, आंसर आ गया, सिंपल बेस, ठीक है। और ये क्वेश्चन एक बार नहीं 17 और 21 के एग्जाम में पूछा गया है, और ये बार बार एग्जाम में पूछता है, इसलिए इंपॉर्टेंट है मेरे मित्र। याद रखना, अभी तक आपने नोट्स पीडीएफ नहीं लिया है, और जो बच्चा अभी तक टेस्ट सीरीज नहीं लिया है, टेस्ट सीरीज भी आ चुका है, और 9 बजे नाइट में डेली टेस्ट चल रहा है, आज भी 9 बजे नाइट में आपका टेस्ट चलेगा। आप लोग से रिक्वेस्ट है टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना, मात्र 99 रुपए का ऑल सब्जेक्ट का है। अगर कोई बच्चा 10th का है, 10th का भी आपको कोर्स मिल जाएगा। अगर आप कोर्स लेना चाहते हो व्हाट्सएप के माध्यम से तो 199, और ऐप के माध्यम से अगर केवल पीडीएफ लेते हो 99 रुपए। मेरे दोस्त kkg classes का ऐप डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है ना, जहां पे हर एक अपडेट आपको मिलेंगे, और टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। अगला क्वेश्चन यहाँ पे लैक्टोज, यहाँ पे लैक्टोज के जल अपघटन में कौन सा उत्पाद बनता है? जो लैक्टोज होता है उसको अगर जल से अभिक्रिया करेंगे तो कौन से उत्पाद बनेगा? जैसे आपको कहा जाए चावल को अगर हम जल से अभिक्रिया करेंगे तो क्या बनेगा? भात बनेगा, क्योंकि चावल है, चावल में क्या करते हैं, चावल में हम जल पानी मिला देते हैं H2O, और इसको क्या करते हैं, हीट करते हैं, हीटे करते हैं ना, डेल्टा हीट करेंगे तो क्या बनेगा, भात बनेगा, भात। अब कितना हमारे दोस्त कहेंगे चावल के बनाएंगे, चावल मतलब बकलोल, चावल को करेंगे तो भात ना बनेगा, चावल कैसे बनेगा, है? तो याद रखिएगा, ठीक है ना। और एक देखो क्या करता है लड़का वालों, अभी जो होता है खास कर ये लड़की लोग से बोलते रहती है, और लड़की लोग से मतलब खास कर एकदम प्यार करता है लड़का वालों तो सोचता है कभी कि हमारे उसके बीच में कोई दूसरा ना आ जाए। ये लड़का का भ्रम होता है, मतलब उसको ये नहीं पता लड़का को किसी लड़की से प्यार करता है तो वो सोचता है कि हमारे उसके बीच में कोई तीसरा ना आ जाए, लेकिन लास्ट में पता चलता है कि भाई वो खुद तीसरा है। सोच लो, उसको खुद पता नहीं है कि भाई वो खुद तीसरा है, ठीक है। इसलिए भ्रम निकाल दो कि भाई आप किसी से डीप लव कर रहे हो और वो आपको, आप नंबर 1 हो, ऐसा हो नहीं सकता है, आप उसके तीसरा हो, बाद में खुद पता चलेगा। तो कृपया करके ये तितलियों का हाथ छोड़ो, ठीक है ना, <laughs> और बाज का हाथ पकड़ो। बाज मतलब किताब का हाथ पकड़ो, ठीक है ना। चलिए हम देखते हैं मजनू लोग बन के घूमते रहता है, दोस्त लोग भी फोन करता है तो क्या कहें। चलो, लैक्टोज के जल अपघटन से डी ग्लूकोज और डी यहाँ पे डी ग्लूकोज और यहाँ पे डी ग्लैक्टोज का सममोलर मिश्रण प्राप्त होता है। मतलब देखो, अगर हम लैक्टोज के जल से अभिक्रिया करेंगे, क्या करेंगे, लैक्टोज को हम जल से अभिक्रिया करेंगे तो डी ग्लूकोज और डी लैक्टोज बनेगा, सॉरी डी ग्लैक्टोज बनेगा। डी ग्लूकोज और डी ग्लैक्टोज। ग्लूकोज का सूत्र C6H12O6 होता है और लैक्टोज का भी, आप ग्लैक्टोज का भी सूत्र वही होता है, ठीक है ना, C6H12O6। तो याद रखना, हम लैक्टोज की अभिक्रिया जल से करेंगे तो आपको डी ग्लूकोज और डी ग्लैक्टोज का निर्माण होता है। यह समान मतलब दोनों बराबर बराबर में सममोलर मिश्रण प्राप्त होता है, ठीक है। आगे चलिए, ये सब इजी क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन आपसे है, डिटॉल का मुख्य संघटक क्या है? इसे डिटॉल जो होता है, आपने डिटॉल का उपयोग किया होगा, तो डिटॉल का मुख्य संघटक क्या है, तो जिससे कैसे बना डिटॉल में मतलब कुछ ना कुछ उपयोग होता है। जैसे कि आप कुछ खाते हो, कोई वस्तु खाते हो तो उसमें कुछ ना कुछ इसका मेन अचार खाते हो तो अचार किससे, आम से बनता, तो उसका मुख्य संघटक आम है या नींबू कह सकते हो, है ना। जैसे गोलगप्पा खाते हो तो गोलगप्पा में मुख्य संघटक क्या है, या गोलगप्पे के पानी का मुख्य संघटक, पानी के साथ साथ उसमें क्या डालाता है, इमली डलाता है, उनमें पानी आ गया सबका। हाँ। चलो, तो क्या डिटॉल का मुख्य संघटक क्या होता है यहाँ पे, क्लोरोऑक्सीनॉल होता है। क्या होता है, जो ग्लूकोज का मुख्य संघटक जो होता है क्लोरोऑक्सीनॉल होता है। तो याद रखना, डिटॉल जो बनता है वो क्लोरोऑक्सीनॉल से बनता है, इसका मुख्य संघटक। और एक और दो होता है, और अल्फा टर्पिनॉल होता है। क्या होता है, अल्फा टर्पिनॉल। अल्फा टर्पिनॉल और क्लोरोऑक्सीनॉल, ये दोनों मिलाकर डिटॉल का निर्माण किया जाता है। और यह भी क्वेश्चन पूछा गया मेरे मित्र, याद रखना, ये सब छोड़ने वाला क्वेश्चन नहीं है, काफी पकड़ने वाला क्वेश्चन है मेरे मित्र। कोई बच्चा अगर आर्ट्स का है उसके लिए भी क्लासेस चल रहा है, 10th का है उसके लिए Shiksha Setu YouTube channel class 10th, Shiksha Setu class 10th पर आपको आर्ट्स और 10th दोनों का चल रहा है, 12th arts का और क्लास 10th का।
अगला क्वेश्चन है, नेटवर्क ठोस किसे कहते हैं, एक उदाहरण दे। नेटवर्क ठोस भी आपको बार बार एग्जाम में पूछता है, नेटवर्क ठोस है क्या, ठीक है ना। इस प्रकार के ठोस का आयनिक कण सहसंयोजक बंधन द्वारा बंधे होते हैं। जो नेटवर्क ठोस होता है वैसे ठोस होता है जिसमें जिसके बंधन जो होता है सहसंयोजक आबंधन द्वारा बंधे रहते हैं, ठीक है ना। और इस प्रकार के ठोस अति कठोर भंगुर होते हैं, मतलब काफी कठोर होता है, भंगुर होता है। जैसे कोई कोई आप तोड़ोगे ना तो टूटता नहीं है, जैसे कि शीशा, शीशा तो द्रव के रूप में भी काम आता है, लेकिन शीशा कठोर भी है। शीशा जब कठोर है, ठोस है, जब उसको तोड़ोगे ना तो टूटेगा नहीं, वो भंगुर हो जाएगा, चूर चूर हो जाएगा, है ना। देखोगे कोई कोई वस्तु ऐसा होता है, कठोर होता है, लेकिन उसको तोड़ोगे तो वह टूटेगा नहीं, भंगुर मतलब चूर चूर हो जाएगा, ठीक है। तो उसी प्रकार से नेटवर्क ठोस वही होता है। तो कहा गया मेरे मित्र, नेटवर्क ठोस इस प्रकार के ठोस में अवयवी कण सहसंयोजक आबंधन से जुड़ा होता है, और यह या इस ठोस जो इस प्रकार के ठोस अति कठोर एवं भंगुर होते हैं। इसका गलनांक अत्यंत उच्च होता है, इसको गलाना कोई काफी कठिन होता है। इसको आप देखना, शीशा को अगर गलाने के प्रयास करोगे तो टूट जाएगा लेकिन गलेगा नहीं। आप कभी शीशा के गोली को आग में रख के देखना, वो दो टुक्का टूट जाएगा लेकिन गलेगा नहीं। गलाने के लिए काफी उच्च ताप की आवश्यकता पड़ता है, ठीक है ना। तो इसका गलनांक क्या होता है, काफी उच्च होता है, अत्यंत होता है, विद्युत रोधी होता है। उदाहरण के लिए हीरा, सिलिकॉन, आप एक क्राउन ग्लास, यहाँ देखा क्वार्ट्ज, ये सब क्या है, हीरा है, हीरा के बाद सिलिकॉन है, और उसका यहाँ पे क्वार्ट्ज है, ये सब क्या है, नेटवर्क ठोस है। तो नेटवर्क ठोस में आपको क्या समझ में आया, नेटवर्क ठोस वैसे ठोस होता है जिसका आबंधन जो होता है सहसंयोजक आबंधन द्वारा जुड़ा होता है। इस प्रकार के ठोस अत्यंत कठोर एवं भंगुर होता है, इसका गलनांक काफी उच्च होता है। जैसे कि आपका हीरा हो गया, सिलिकॉन हो गया, क्वार्ट्ज हो गया, ये इसके उदाहरण है। देखो क्वेश्चन को याद करने का तरीका क्या होना चाहिए, पॉइंट वाइज। जैसे कि एक पॉइंट ये बना लो, पॉइंट नंबर 1 कि टीचर का क्या होता है, जो नेटवर्क ठोस है उसके अवयवी कण क्या होते हैं, सहसंयोजक आबंधन द्वारा जुड़े होते हैं। दूसरा का पॉइंट बना लो कि इस प्रकार के ठोस अत्यधिक कठोर एवं भंगुर होते हैं। तीसरा का पॉइंट बना लो, तीसरा का पॉइंट क्या है, इसका गलनांक उच्च होता है। मतलब आप तीनों को एक साथ जोड़ दो, काम खत्म। गलनांक उच्च होता है, तीनों को जोड़ दोगे तो बस हो गया। मतलब देखो पॉइंट वाइज याद करोगे ना तो बहुत जल्दी याद होगा मेरे मित्र, याद रखिएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन देखो, और सबका पीडीएफ नोट्स रेडी है मेरे दोस्त, ऑल सब्जेक्ट का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिसमें 100 सब्जेक्टिव, 100 शॉर्ट क्वेश्चन, 20 लॉन्ग क्वेश्चन, और आपको पता ही है 400 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर किसी को चैप्टर वाइज चाहिए वो भी हमारे पास अवेलेबल है, हर चैप्टर का अलग अलग उसको भी अवेलेबल है, तो लेने के प्रयास करना, नंबर दिख रहा है, कंटेक्ट कर लेना आप। चलिए अगले क्वेश्चन है, ओजोन के विरंजक गुण को बताइए। ओजोन का विरंजक गुण क्या है? ओजोन परत है एक प्रकार का, उसका गुण क्या है, उसका विरंजक गुण क्या है, वो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। मेरे मित्र आप समझने का प्रयास करना, यहाँ पे ऑक्सीकरण होने के कारण ओजोन में विरंजक गुण भी विद्यमान होता है। ऑक्सीकरण होने की वजह से, क्योंकि ऑक्सीजन का ही रूप है, ऑक्सीजन का ही रूप है ओजोन, तो क्या ऑक्सीकारक होने के कारण ओजोन का विरंजक गुण भी विद्यमान होता है। ओजोन रंगीन पदार्थों को ऑक्सीकृत कर रंगहीन पदार्थ में परिवर्तित कर देता है। समझिए, पॉइंट बाय ये भी याद रखना है। पहला पॉइंट हुआ कि ऑक्सीकारक पदार्थ होने की वजह से ओजोन क्या होता है, ओजोन आपका विरंजक गुण को प्रदर्शित करता है या विरंजक गुण होता है। तो सिंपल पहला पॉइंट में ऑक्सीकारक पदार्थ होने की वजह से ओजोन के में विरंजक गुण विद्यमान होता है या उपस्थित होता है। ठीक है, विद्यमान मतलब उपस्थित होता है। सेकेंड पॉइंट क्या कहना है, ओजोन रंगीन पदार्थों को क्या करता है, रंगहीन पदार्थों में परिवर्तित करता है। रंगीन पदार्थों को देखो क्या है, ओजोन रंगीन पदार्थों को ऑक्सीकृत कर क्या करता है, रंगहीन पदार्थों में आप परिणत या परिवर्तित कर देता है। ठीक है ना। उदाहरण के लिए यह नीला जो नीला होता है, यह नील को पतली यहाँ पे पत्ती आदि के रंगों में गायब कर देता है। मतलब नील जो रंग होता है उसको क्या करता है, पत्ती आदि के रंगों में गायब कर देता है। जैसे कि यहाँ पे ओजोन है, ओजोन टूटेगा OO, oxygen oxygen plus रंगहीन, या यहाँ पे रंगीन पदार्थ प्लस ऑक्सीजन इसका तो रंगीन पदार्थ। यह समझिए यह क्या है, रंगीन पदार्थ, कोई रंगीन पदार्थ है और ऑक्सीजन ऑक्सीकृत किए तो रंगहीन पदार्थ बन गया। ठीक है, तो मेरे दोस्त बहुत इजी डिफिनेशन है, इतना इजी डिफिनेशन कहीं नहीं मिलने वाला। और यहाँ पे केवल ये तो कम क्वेश्चन हो रहे हैं, पूरे 100 क्वेश्चन आपको एग्जाम पे मिलेंगे। ठीक है ना। साबुन के यहाँ पे साबुन की शोधन की क्रिया विधि का व्याख्या करें। जो साबुन है उसका शोधन विधि का क्रिया विधि क्या है, शोधन की क्रिया विधि क्या है, उसका वर्णन करना है। और ये भी क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है। मेरे मित्र आपको बता दें साबुन का शोधन कैसे होता है, इसकी क्रिया विधि क्या है, चलो इसमें डिटेल जानते हैं। और याद करने का तरीका आपको होना चाहिए, पॉइंट वाइज याद करना। इसमें 5 पॉइंट बना लेना, पॉइंट याद करना जल्दी हो जाता है। जैसे कि देखो यहाँ पे साबुन और यहाँ पे डिटर्जेंट का को जल में घोला जाता है। सबसे पहला पॉइंट, साबुन और डिटर्जेंट को क्या करते हैं, जल में घोला जाता है। तो यह क्या करता है, यहाँ पे मिलेस का निर्माण करता है। संकेत, तो इसमें सेकेंड पॉइंट बना, तो ये क्या करता है, मिसेल का निर्माण करता है। सबसे पहला पॉइंट हो गया साबुन और डिटर्जेंट, मतलब आप सरफ जानते हैं, साबुन और डिटर्जेंट को जल में घोला जाता है तो यह मिसेल का निर्माण करता है। किसका? तो यह मिसेल का निर्माण करता है, ठीक है। थर्ड पॉइंट, साबुन और डिटर्जेंट को दो छोर होते हैं। थर्ड पॉइंट क्या हुआ? साबुन और डिटर्जेंट के दो छोर होते हैं। आपको याद होगा, धीरे धीरे देखो, याद करने का मेन तरीका ये है। पहला पॉइंट, साबुन और डिटर्जेंट को जल में घोला जाता है। उसके बाद दूसरा का पॉइंट क्या, तो दूसरा का पॉइंट में क्या लिखोगे, तो वो क्या देते हैं, क्या देते हैं, याद रखना, वो मिसेल का निर्माण करते हैं, यहाँ पे मिसेल का निर्माण करते हैं, तो वह मिसेल का निर्माण करते हैं। फिर साबुन और डिटर्जेंट क्या होते हैं, साबुन और डिटर्जेंट दो छोर होते हैं। क्या होते हैं? दो छोर होते हैं। साबुन और डिटर्जेंट के दो छोर होते हैं, ठीक है। फिर एक आगे बढ़ेंगे फोर्थ पॉइंट में, एक छोर आयनिक होता है जो जल प्रिय होता है, पहला। फिर अब चौथा पॉइंट पे, एक छोर जल प्रिय होता है, तो आयनिक प्रिय होता है जो जल से प्यार करता है, मतलब समझना, एक छोर आयनिक होता है जो जल से प्रिय होता है, मतलब जल से प्यार करता है इसलिए जल में घुल जाता है, जिससे प्यार करेगा उसी से घुलेगा। तो ये क्या आ गया, एक छोर आयनिक होता है जो जल से प्रेम करता है या जल प्रिय होता है, ठीक है ना। और दूसरा छोर अध्रुवीय होता है जो यहाँ पे फैट यानी कि यहाँ पे गंदगी जो होता है, गंदगी वो क्या करता है, उसको गंदगी से प्यार करता है इसलिए गंदगी को निकालता है। तो दूसरा का छोर क्या होता है, दूसरा का छोर अध्रुवीय होता है जो यहाँ पे फैट प्रिय होता है, जो गंदगी होता है ना, गंदगी, तो गंदगी से प्यार करता है। तो समझ में आया सबसे पहला पॉइंट, आप फिर से समझो। पहला पॉइंट है साबुन और डिटर्जेंट क्या करता है, दोनों जल में घुल जाता है। सेकेंड पॉइंट क्या है, सेकेंड पॉइंट क्या, तो क्या करता है, आप ये मिसेल का निर्माण करता है। थर्ड पॉइंट, जल साबुन और डिटर्जेंट क्या है, दो, उसके दो छोर होते हैं, एक छोर आयनिक होता है जो जल से प्यार करता है, दूसरा का छोर अध्रुवीय होता है जो यहाँ पे गंदगी को निकालता है, या यहाँ पे कह सकते हैं फैट प्रिय होता है। इतना समझ में आ गया। आगे चलिए, कपड़ा की सतह पर, कपड़ा की सतह पर आप चिपकी धूल तथा चिकनाई को, जो भी जो आपका चिकनाई है, जो उसमें क्या है कि जब आपको ज्यादा गंदा आ जाता है तो चिकनापन आ जाता है, ठीक है ना। तो कपड़े के सतह पर चिपकी धूल कण तथा चिकनाई के कण साबुन और डिटर्जेंट के घोल द्वारा गीले हो जाते हैं। बात सही बात है, जब क्या होगा, क्योंकि एक तो पानी से प्यार करता है तो गीला करेगा, एक गंदा से प्यार करेगा तो गंदा के पकड़ेगा, ठीक है। तो क्या होगा, साबुन और डिटर्जेंट के घोल द्वारा गीले हो जाते हैं और क्या होता है, मिसेल के मिसेलों के बीच फंसकर कपड़े से दूर हो जाते हैं। समझ में आया? क्योंकि मिसेलों से पकड़ कर, क्योंकि मिसेल क्या है, जल से प्यार करता है, क्योंकि एक छोर क्या होता है, आयनिक होता है, और जो जल से प्यार करता है, जल से प्यार करता है, ठीक है ना। और ये दो जल से जब घुलेगा तो क्या होगा, मिसेल का निर्माण करता है, और मिसेल के द्वारा, क्योंकि एक जल से में घुला, एक बार गंदगी को पकड़ा और मिसेल के माध्यम से बाहर निकल गया। तो आप आराम से याद कर सकते हो, इसमें ज्यादा कुछ खास नहीं है। आपको याद करने का तरीका भी आपको बता दिए, पॉइंट वाइज याद करोगे, पॉइंट वाइज ही याद होगा। अगला क्वेश्चन है <clears throat> समपरासरिक घोल क्या है, ये भी क्वेश्चन 2022 के एग्जाम में पूछा गया है। समपरासरिक घोल की बात करें, सामान्य ताप पर जब दो विलयन का परासरण दाब समान होता है, सिंपल बात है, जब सामान्य ताप पर जब दो विलयनों का परासरण दाब समान होता है तो समपरासरिक विलयन कहलाता है। इससे इजी डेफिनेशन कहीं नहीं मिलेगा। जब दो विलयन का परासरण दाब समान होता है, सिंपल बात है, लेकिन जब समान ताप पर, मतलब एक ऐसे टेम्परेचर जिस पर दो विलयनों का परासरण दाब समान हो, समपरासरिक विलयन कहलाता है। इससे इजी डेफिनेशन नहीं मिलेगा। अगले क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन है समांगी एवं विसमांगी उत्प्रेरक का एक एक उदाहरण दे, और ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। समांगी एवं विसमांगी उत्प्रेरक क्या है, चलिए समझते हैं। मेरे मित्र आपसे पूछा समांगी और विसमांगी, तो समांगी और विसमांगी पहले समांगी पढ़ते फिर विसमांगी पढ़ेंगे, ठीक है ना। चलिए समांगी क्या है, जब अभिकारक उत्पाद एवं उत्प्रेरक, अभिकारक उत्पाद एवं उत्प्रेरक समान प्रवस्था में होता है, समझना, जब अभिकारक उत्पाद एवं उत्प्रेरक समान अवस्था में होता है, समान अवस्था में होता है तो इसे समांगी उत्प्रेरक कहा जाता है। उदाहरण के लिए SO2 का ऑक्सीकरण लेड कक्ष विधि में SO2 का ऑक्सीकरण समांगी उत्प्रेरक है। जैसे कि हम SO2 का अभिक्रिया क्या है, ऑक्सीजन की उपस्थिति में, ठीक है ना, जहां पे नाइट्रोजन ऑक्साइड होगा तो बनेगा SO3 और नाइट्रोजन ऑक्साइड बाहर निकल जाएगा। सिंपल बात है, अगर हम यहाँ पे लेड कक्ष लिए है इसी वजह से हमको लेना पड़ा है NO। तो याद रखना जब SO2 का अभिक्रिया हम ऑक्सीजन से कर रहे हैं, ऑक्सीकृत कर रहे हैं, तो SO3 प्राप्त हो जाएगा। तो सिंपल बात है, जब अभिकारक उत्पाद और उत्प्रेरक जब एक ही प्रवस्था में होता है, समान प्रवस्था में होता है, तो इसे हम लोग समांगी उत्प्रेरक कहते हैं। तो उदाहरण के लिए आप डायरेक्ट ये दे सकते हैं। विषमांगी उत्प्रेरक क्या है, चलिए विषमांगी उत्प्रेरक, जब उत्प्रेरक एवं अभिकारक की प्रवस्था, जब उत्प्रेरक एवं अभिकारक की प्रवस्था भिन्न भिन्न होती है, चाहे इस प्रकार से कह सकते हैं, जब अभिकारक प्रतिफल, अभिकारक उत्पाद एवं उत्प्रेरक की प्रवस्था भिन्न भिन्न होती है तो इसे हम विषमांगी उत्प्रेरक कहते हैं। थोड़ी सी समझो, समांगी विषमांगी में क्या है। समांगी जब अभिकारक प्रतिफल को उत्पाद कहते हैं तो अभिकारक उत्पाद एवं उत्प्रेरक समान प्रवस्था में होता है तो उसे हम लोग कहते हैं समांगी उत्प्रेरक, ठीक है। जब अभिकारक प्रतिफल, देखो एक जगह एक जगह जैसे याद करोगे जल्दी याद हो जाएगा। अभिकारक उत्पाद या प्रतिफल कह सकते हैं। अभिकारक उत्पाद उत्प्रेरक जब भिन्न भिन्न प्रवस्था में होता है तो उसे विषमांगी उत्प्रेरक कहते हैं। जैसे उदाहरण के लिए SO2 का ऑक्सीकरण के, फिर ऑक्सीकरण करें, PT की उपस्थिति में करेंगे, यानी कि SO2 का ऑक्सीकरण करेंगे, SO2 का ऑक्सीकरण PT की उपस्थिति में तो SO3 बनेगा। तो SO2 का SO3 में ऑक्सीकरण विषमांगी उत्प्रेरक कहलाता है। तो सिंपल डेफिनेशन है दोनों का, और दोनों आपके एग्जाम में एक साथ पूछता है तो इसलिए मैं दोनों एक साथ ही लाया हूं। अगले क्वेश्चन है द्विक लवण और जटिल लवण में अंतर स्पष्ट करें। 2023 के एग्जाम में पूछा गया है। द्विक लवण क्या है, जटिल लवण क्या है, उसमें अंतर स्पष्ट करें। देखो अंतर जो होता है डिफिनीशन को ही अंतर बनाया जाता है। डिफिनीशन में जो पॉइंट होते हैं वो पॉइंट को यहाँ पर अलग अलग दर्शा दिया जाता है। अगर आपसे द्विक लवण पूछे तो ये दोनों को एक साथ जोड़ दीजिएगा तो आपका द्विक लवण का डिफिनीशन बन जाएगा। जैसे देखो द्विक लवण, तो देखना द्विक लवण सिर्फ ठोस अवस्था में अपना अस्तित्व बनाए रखता है तथा द्विक लवण विलयन में अपना अस्तित्व होता है, द्विक लवण कहलाता है। देखो अगर डिफिनीशन लिखना पड़े द्विक लवण क्या है, तो द्विक लवण सिर्फ ठोस अवस्था में अपना अस्तित्व बनाए रखता है परंतु विलयन अवस्था में अपना अस्तित्व को खो देता है। ये दोनों को ऐड कर दिए तो एक डिफिनीशन प्राप्त हो गया। और यहाँ पे दोनों को अलग अलग लिख दिए, पॉइंट बाय लिख दिए, इधर पॉइंट बाय लिख दीजिए, अंतर हो गया। तो चलिए द्विक लवण जटिल लवण। द्विक लवण में क्या होता है, सिर्फ ठोस अवस्था में अपना अस्तित्व बनाए रखता है, यानी कि अगर वह ठोस अवस्था अगर बाहर रहेगा, जैसे कि कोई वस्तु होता है पानी में जाते गल जाता है, जैसे देखना थर्मोकोल, थर्मोकोल जैसी अगर पेट्रोल में डालेंगे तो उसको अस्तित्व कहाँ जाएगा पते नहीं चलता है। आप एक्सप्लेन करके देखना, थर्मोकोल जो होता है, आपने थर्मोकोल देखा होगा, थर्मोकोल पेट्रोल में डालते जाओगे डालते जाओगे पता नहीं चलेगा कहाँ गया वो, पता तक नहीं चलेगा, उसको अपना अस्तित्व को खो देता है। तो ये कहा गया अपने ठोस अवस्था में अपना अस्तित्व को बनाए रखता है या कायम रखता है। यहाँ पे क्या है, जटिल लवण। जटिल लवण होता है ठोस एवं द्रव यानी जलीय विलयन में अपना अस्तित्व बनाए रखता है, यानी कि जो ठोस में और जलीय विलयन, जैसे कि लोहा हुआ, लोहा बाहर रहे या पानी के अंदर रहे, क्या लोहा बदल ही जाएगा, अपना अस्तित्व दोनों बनाए रखेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दूसरा का पॉइंट है, द्विक लवण विलयन में अपना अस्तित्व को खो देता है, ठीक है ना। लेकिन जटिल लवण विलयन में अपना अस्तित्व को कायम रखता है, मतलब खोता नहीं है, विलयन में अपना अस्तित्व कायम रखता है, मतलब यह विलयन में रखो जटिल लवण को, जटिल लवण विलयन में रहे या ठोस में रहे या द्रव में रहे, अपना अस्तित्व को कायम रखता है। जबकि द्विक लवण केवल ठोस अवस्था में अपना अस्तित्व को कायम रखता है, इसी द्रव में या विलयन में जाएगा तो अपना अस्तित्व को खो देगा, अपने आप को खराब कर लेगा, ठीक है। तो अंदर समझ में आया ये क्वेश्चन 2023 के एग्जाम में। तो आप लोग फटाफट क्रैश कोर्स आया है 299 का, ज्वाइन कर लीजिए फटाफट ऑल सब्जेक्ट का, जिसमें 1 महीना से 2 महीना क्लासेस चलेगा। इसे एग्जाम तक आपको पूरे क्लासेस चलेंगे, लेकिन सिलेबस खत्म की बात होता है 1 से 2 महीना में हो जाएगा। पूरे सिलेबस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर का ज्वाइन करना। और आपको एक और चीज, टेस्ट सीरीज 99 रुपए का, उसको ज्वाइन कर लेना। पीडीएफ नोट्स अगर स्पेशल लेना है, क्रैश कोर्स नहीं चाहिए, PDF notes important question answer चाहिए, नंबर दिख रहा है, कंटेक्ट कर लेना। ऑल सब्जेक्ट मिल जाएंगे मेरे दोस्त, ठीक है ना। लेना लेकिन जरूरी है, जिस तरह कितना हो पढ़ लोगे ना, कितना हो पढ़ लोगे ना, जब तक ये नहीं करोगे काम नहीं होने वाला, ठीक है ना भाई। कुछ भी कर लो, सच बता रहे, कितना हो पढ़ लोगे ना, जब तक इंपॉर्टेंट नहीं पढ़ोगे तो एग्जाम में अच्छे नंबर लाना थोड़ा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि पूरा बुक पढ़ के नहीं अच्छे नंबर। आपने सुना होगा आईआईटी जेईई मेंस निकाल लिया, बोर्ड एग्जाम में फेल हो गया। इसका रीजन है कि वह एडवांस लेवल पूरे बुक पढ़ा, क्योंकि आईआईटी मेंस में पूरे बुक आएंगे, लेकिन आपके बोर्ड एग्जाम में पूरे बुक नहीं, केवल इंपॉर्टेंट आएंगे। तो भाई आप उस पर ध्यान दो, ठीक है ना। तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है, कंटेक्ट करो, फटाफट लो। हमारा उसमें क्या फायदा है, आप लोग के लिए बनाए हैं, आप लोग के लिए टीम काम कर रहे हैं, तो प्लीज लेने का प्रयास करना। चलो ऑल सब्जेक्ट मिलेंगे। तो thank you watching for this video. यहाँ पे 100 क्वेश्चन क्लियर होता है, पूरे 100 क्वेश्चन आपको मिलेंगे, याद रखिएगा। और यहाँ तक लॉन्ग क्वेश्चन का भी अब क्लास आगे से चलेगा, शॉर्ट क्वेश्चन खत्म हो गया, ऑब्जेक्टिव बचा, लॉन्ग क्वेश्चन बचा, क्लियर कर दिया जाएगा 3-4 दिन के अंदर में। तो मेरे मित्र आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करके टेलीग्राम ज्वाइन जरूर करना। Thank you watching for this video, thank you.